जोहार, Jan-Man Ki Baat में आपका स्वागत है। मैं हूं AnandKumar। आज बात करेंगे जयराम महतो की। जयराम महतो जिन्होंने झारखंड भाषा खतियान संघर्ष समिति यानी jbkss नाम की राजनीतिक पार्टी बनाई है और घोषणा की है कि वे 2024 का लोकसभा और विधानसभा दोनों चुनाव लड़ेंगे। आज की बात इस पर कि क्या लोकसभा का चुनाव लड़ना जयराम महतो के लिए फायदेमंद रहेगा या फिर नुकसान का सौदा साबित होगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, हो सके तो ज्वाइन भी कर लीजिए, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपनी कीमती राय, बहुमूल्य राय कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर दीजिए, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। तो शुरू करते हैं आज की बात। झारखंड में सरकारी नौकरियों के लिए होने वाली नियुक्ति की परीक्षाओं में झारखंडी भाषाओं को ही शामिल किए जाने को लेकर और भोजपुरी और मगही जैसी भाषाओं को शामिल करने के विरोध में शुरू किए गए आंदोलन से पहचान बनाने वाले जयराम महतो अब राजनीति के अखाड़े में बड़े-बड़े और नामचीन पहलवानों को चुनौती दे रहे हैं। आज की तारीख में जयराम की सभाओं में जितनी भीड़ जुटती है उतनी तो बड़े-बड़े राष्ट्रीय नेताओं की सभाओं में भी नहीं जुटती। जब पूरा प्रशासनिक अमला भीड़ जुटाने में लग जाता है, दिहाड़ी मजदूरी देकर और ट्रक, बस और टेम्पो में लाद लाद कर लोगों को लाया जाता है, तो भी बड़े नेताओं की सभाओं में वह रौनक नहीं आती, वह बात नहीं जमती जो जयराम महतो की सभाओं में आती है। जयराम की सभाओं में भीड़ स्वतः स्फूर्त आती है, खुद ब खुद आती है, उसे बुलाना नहीं पड़ता, ढोकर लाना भी नहीं पड़ता। चिलचिलाती धूप में पसीने से तरबतर लोग 28 साल के इस क्रांतिकारी विचारधारा वाले युवक को देखने और सुनने आते हैं, घंटों बैठे रहते हैं। इसलिए बैठे रहते हैं क्योंकि उन्हें अंग्रेजी भाषा के इस शोधार्थी में, स्कॉलर में झारखंड की माटी की सौंधी सुगंध आती है। उन्हें एहसास है कि इस लड़के में वो संभावना है कि वह झारखंड की राजनीति में धारा बदलने की कुव्वत रखता है, ताकत रखता है। कुछ तो बात जरूर है इस छरहरे युवक में कि भाषा के आंदोलन से बढ़ता हुआ छात्रों का आंदोलन 60-40 की नियोजन नीति के विरोध तक पहुंचा और अब राजनीति के मैदान में उतरकर महारथियों को चुनौती दे रहा है। जयराम और उनके साथियों की मांग है कि झारखंड की सरकारी नौकरियों में खतियान आधारित स्थानीय नीति बनाई जाए ताकि स्थानीय छात्रों को नौकरी मिले। यह एकदम सीधी साधी स्ट्रेट फॉरवर्ड मांग है, कोई लाग लपेट नहीं, कोई राजनीति नहीं, कोई घुमाव फिराव नहीं।
वे कहते हैं कि अगर बिहार, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड जैसे देश के बाकी राज्यों में जब नियुक्तियों के लिए विज्ञापन देते समय, आवेदन मंगाते समय विज्ञापनों में यह लिखा रहता है, साफ-साफ लिखा रहता है कि आवेदक भारत का नागरिक होगा और अमुक राज्य का स्थायी निवासी होगा, तो फिर झारखंड में निकलने वाली सरकारी नियुक्तियों में केवल यह क्यों लिखा रहता है कि आवेदक सिर्फ भारत का नागरिक होगा? वे सवाल पूछते हैं कि यहाँ के बच्चे पढ़ लिख कर बेरोजगार बैठे रहेंगे और बाहर से लोग आकर यहाँ की नौकरियां हथिया लेंगे, तो ये कैसे चलेगा? और वे जवाब भी देते हैं कि अब ये नहीं चलेगा। वे कहते हैं कि हमने आग्रह कर कर देख लिया, हाथ जोड़कर देख लिया, हमने आंदोलन भी करके देख लिया, लेकिन सरकारों को कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारे पक्ष में नीतियां भी नहीं बनती। तो अब हम खुद सदन में जाएंगे ताकि हम अपने हक की नीतियां खुद बना सकें। इसलिए जयराम महतो और उनके साथियों ने झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति बनाई है और राजनीति की ठहरी हुई नदी में उतरकर इसका प्रवाह बदलने का निश्चय कर लिया है, निर्णय कर लिया है। आज भले ही राजनीतिक विश्लेषक, राजनीतिक पंडित और बड़े सियासी दल के सूरमा जयराम महतो को हल्के में ले रहे हैं, उनके आंदोलन को जवानी के नए खून का उबाल मान रहे हैं, लेकिन जयराम की बातों को सुनने से कहीं से भी नहीं लगता कि वह सिर्फ 28 साल के अनुभवहीन युवा हैं। सभी मुद्दों पर उनकी साफ, स्पष्ट और बेबाक राय है। पिछले दिनों प्रभात खबर ने एक संवाद नाम के कार्यक्रम का आयोजन किया था। उस कार्यक्रम में जयराम महतो भी आए थे और वहां अखबार के अनुभवी राजनीतिक बीट देखने वाले पत्रकारों ने उनसे हर तरीके के सवाल पूछे, हर तरह के सवाल पूछे। मसलन आपको कहां से फंडिंग मिलती है, बड़े-बड़े राजनीतिक दलों के बीच आप कैसे सरवाइव करेंगे, कहां से चुनाव लड़ेंगे और बहुत तरह के सवाल पूछे। इन सभी विषयों पर जयराम महतो ने बिल्कुल स्पष्ट और बेबाक राय रखी थी। उस कार्यक्रम का एक संक्षिप्त वीडियो मैं आपको दिखाता हूं। यह वीडियो प्रभात खबर से लिया गया है और इसमें आपको जयराम महतो के विजन, मिशन और आइडियोलॉजी का अंदाजा लग जाएगा। तो वीडियो देख लेते हैं, फिर आगे की चर्चा करेंगे कि कहीं जयराम महतो लोकसभा चुनाव लड़ने का फैसला करके, घोषणा करके कोई गलती तो नहीं कर रहे।
के बाद बहुत सारे लोग इस बात का दलील देते हैं कि वो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इस भूभाग में आकर बस चुके हैं, उनका अपने राज्यों से नाता नहीं रहा। तो हम यही कहना चाहेंगे, जब उस राज्य में बसे हैं तो जाहिर सी बात है उन लोगों को यहाँ की भाषा, संस्कृति, यहाँ की लोक परंपराएं जो भी है उन्हें एक्सेप्ट करना चाहिए। अगर वो इन चीज़ों को एक्सेप्ट कर लेंगे, सीख लेंगे, तो भविष्य में ना कोई वर्ग संघर्ष देखने को मिलेगा, ना किसी प्रकार का विवाद होगा। चूँकि पिछले डेढ़ साल से हम लोग आंदोलन कर रहे हैं, धनबाद बोकारो से आंदोलन स्टार्ट हुआ था। लोग आंदोलन करने के लिए उतरे थे तो यकीन मानिए मात्र पचास स्टूडेंट थे और काफ़ी डर डर के, चूँकि कोरोना का गाइडलाइन था, और काफ़ी डर को फॉलो करते हुए हम लोग उस आंदोलन में मुख्यमंत्री और जो भी उनके मंत्रीगण हैं उनका माने विरोध प्रकट करने के लिए गए थे। और हमें आभास नहीं था कि 50 लड़कों के साथ जिस आंदोलन की हम लोग तैयारी किए हैं वो आज 5 करोड़ के जनमानस तक पहुंचेगा और इस राज्य से बाहर भी जाएगा और लोग हमारी चर्चा परिचर्चा करेंगे। जो भीड़ आज सामने आई है बगावत करने के लिए, उसे वोट में तब्दील करना होगा, ये हमारी प्राथमिकता होगी। पॉलिटिकल पार्टियां आज किसी का 20 साल, किसी का 50 साल, किसी के 40 साल का इतिहास है और हम लोग सभी नौसिखिए हैं, इस बात को स्वीकार करना होगा। यूथ के लिए अगर चैलेंज ही ना हो तो फिर यूथ क्या हो, तो इसलिए हम लोग उस चैलेंज को स्वीकार करने के लिए तत्पर हैं। बिल्कुल निराधार है। जो पिछला लोकसभा चुनाव हुआ था, हम जगन्नाथ महतो के काफ़ी खासम खास थे, जो आज इस दुनिया में नहीं रहे, केवल एक आरोप है। हाँ, चूंकि अब ये प्रश्न उठता है कि जब हम लोग जेएमएम में उस समय एज ए मेंबर हम नहीं थे, चूंकि जगन्नाथ महतो जी जो कि माटी से जुड़े थे, इसलिए हमने उनका प्रचार किया था, जो कि सत्य है। तो इसीलिए अगर बीजेपी और आजसू का एजेंट कहे जाने की बात कही जा रही है, बिल्कुल निराधार बातें हैं। लोग अभी जनसभाओं के माध्यम से आज चर्चा में आए हैं। हमें सभाओं में लगता है एक पंडाल, तो जो लोग पंडाल से जुड़े हैं वे लोग निःशुल्क दे देते हैं। सभाओं में हमें लगता है बाजा साउंड वगैरह, वो भी निःशुल्क आ जाता है। उसके बाद कुछ चंदा जो ग्रामीण जहाँ सभा होती है वे लोग एकत्रित करते हैं और हम लोग को हार्डली जो पेट्रोल का खर्च आता है उसे व्यय करते हैं। इसके अलावा हम लोग का भोजन पानी इसका कोई मतलब नहीं है। तो ये फंडिंग का जो विषय है फिलहाल वर्तमान परिप्रेक्ष्य में ऐसी कोई विशेष बात नहीं है। और जहाँ तक पॉलिटिकल की बात है तो हम लोग तो यही उम्मीद करेंगे और जनता से अपील भी करेंगे कि हमें वोट भी नहीं, आप नोट भी दें, यानी जो लोग एक वोट देंगे कम से कम दस रुपया चंदा भी दीजिए। में अगर उन्नीस सौ बत्तीस यहाँ की जनमानस की भावना है, जब महाराष्ट्र में महाराष्ट्रवासी कौन है ये तय है, गुजरात में गुजरातवासी कौन है ये तय है, तो फिर झारखंड में भी झारखंडवासी कौन है, एक कॉलम तो बनना चाहिए। इस पर जनता की राय शुमारी होगी। हम अपने व्यक्तिगत राय लेकर किसी को थोपने नहीं जाएंगे कि हम लीडर बनने आए हैं। अगर जनता स्वीकार करेगी, हाल ही फिलहाल डुमरी के कुछ साथी आए थे, बोला कि उपचुनाव है, सीट खाली है और आप भी टाइगर नाम से जाने जाते हैं, शिक्षा मंत्री भी टाइगर नाम से जाने जाते थे, तो आप क्यों नहीं आते हैं? हम बोले हम एक शर्त पे आएंगे, टाइगर जगन्नाथ महतो कितने वोटों से जीते थे? उन्होंने कहा वो इकहत्तर हज़ार वोटों से जीते थे। हम बोले उसका दस परसेंट लोग अगर मेरे घर के सामने अगर खड़े होकर कहेंगे कि आप आइए डुमरी, हम आएंगे। हम एक परिवर्तन लाना चाहते हैं। जनता हमें खुद, अगर हम हमारी सोच अच्छी है, लगता है कि हम अपनी निष्ठा में टिके रहेंगे, हम लोग अडिग रहेंगे, झुकेंगे नहीं, तो जनता हमें खुद तलाश करे, एक जगह दे, एक प्लेटफॉर्म दे और हमारे लिए खुद फंडिंग करें। हम लोग लीडर भी बनेंगे और उनके लिए शहीद सुनील महतो के तर्ज पर शहादत को भी स्वीकार करेंगे, एमपी रहते हुए, एमएलए रहते हुए। अगर मान के चलिए हमारे संपर्क में लगभग तमाम बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर ऐसे हैं जो पूर्व में सांसद, पूर्व में विधायक रह चुके हैं, वे उनसे लगातार संपर्क होती है। यदि मान के चलिए सभी को हम लोग जोड़ लेते हैं, थोड़ा देर के लिए मानते हैं, सम्मान सबका करते हैं, आदर सबका करते हैं, लेकिन ये नव आंदोलन है, नई चिंगारी है, नए पौधे हैं, नए नौजवान हैं, क्या हमारे साथ उनका कम्बिनेशन होगा किस प्रकार का? यदि फिर उनको ले आते हैं और अगर किसी दिन ऐसी परिस्थिति बनती है जिस पर बाबूलाल मरांडी के साथ हुई थी, बारह तेरह विधायक बनकर बनाकर लाएं, आज उनका लगभग शून्य हो चुका है। तो सबसे बड़ा बात है कि ये नई पीढ़ी है, दोष हम पर आएगा, दोष गीताश्री दीदी पे नहीं जाएगा, ना अमित दादा पे जाएगा, ना लोबिन दादा पे जाएगा, ना भेसरा जी पे जाएगा। दोष किस पर जाएगा? जो अभी नए लड़के हैं, हम पे दोष आएगा, कालिख हम पे लगेगा, दाग हम पे लगेगा। तो इसलिए हम लोग पहले आत्ममंथन कर लेंगे, क्योंकि हम कल का सूरज हम हैं।
इस बात को तो राज्य भी जानती है और सभी जानते हैं। तो इसलिए हम लोग के बीच एक आत्ममंथन चल रहा है कि हम किनके साथ किस प्रकार से हैंडल करें। ये चीज़ें जब क्लियर हो जाएंगी तो हम लोग निश्चय ही प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से हम लोग सारी चीज़ों का रहस्यों का उद्घाटन कर देंगे।
जयराम महतो अपनी ताकत या कमजोरियों को लेकर जरा भी सशंकित नहीं हैं। उन्हें बिल्कुल इसका एहसास है और तभी वह कहते हैं कि मैं थोपा हुआ राजनेता या जबरन लाद दिया गया कैंडिडेट नहीं बनना चाहता। लोग जहां से बुलाएंगे मैं वहां चुनाव लड़ लूंगा। वे ये भी कहते हैं कि जैसे बाबूलाल मरांडी के झारखंड विकास मोर्चा की हालत हो गई, यानी जिस तरह से बीजेपी ने उनके विधायकों को तोड़ लिया और आखिरकार उनकी पार्टी का अस्तित्व खत्म हो गया, कहीं आगे चलकर उनके साथ भी ऐसा ना हो जाए, इसको लेकर भी वे सचेत दिखते हैं। वे कहते हैं कि हमें तैयारी करनी होगी, आत्ममंथन करना होगा, चिंतन करना होगा, हमें ऐसे युवाओं को चुनना होगा जो किसी भी हालत में किसी भी लोभ लालच प्रलोभन के आगे डिगे नहीं। जयराम महतो ने यह भी कहा है कि वह लोकसभा और विधानसभा का चुनाव जो 2024 में अगले साल होने वाला है उसमें भाग लेंगे। उनकी पार्टी jbkss इन दोनों चुनावों में हिस्सा लेगी। लेकिन उनकी इस घोषणा को लेकर मुझे निजी रूप में थोड़ी चिंता हो रही है। चिंता इस बात की कि कहीं जयराम महतो अति उत्साह में जल्दबाजी तो नहीं कर रहे। जयराम की ताकत पर मुझे जरा भी संदेह नहीं है। उन्हें मिल रहा जनसमर्थन किसी की आंख खोलने के लिए काफी है। तो फिर आप पूछेंगे कि मुझे डर क्यों लग रहा है? मुझे डर इसलिए लग रहा है क्योंकि जयराम महतो जिन मुद्दों को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, लोकसभा चुनाव की आंधी में उन मुद्दों के गुम हो जाने का खतरा और अंदेशा मुझे दिखाई दे रहा है। क्योंकि जो सूरत बनती दिख रही है लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर, उसमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि लोकसभा का मुकाबला दो ध्रुवीय होगा, यानी बाइपोलर होगा। यानी एक तरफ नरेंद्र मोदी और उनकी भारतीय जनता पार्टी होगी और दूसरी तरफ विपक्षी दलों का एक संयुक्त मोर्चा होगा जो यह तय करने में जुटा है कि हर सीट पर वन ऑन वन मुकाबला हो, यानी भाजपा के मुकाबले विपक्ष का सिर्फ एक प्रत्याशी खड़ा हो, साझा प्रत्याशी खड़ा हो, ताकि वोटों का बिखराव नहीं हो। चुनाव के मुद्दे भी राष्ट्रीय होंगे और आक्रामक होंगे, जैसे हिंदुत्व बनाम धर्मनिरपेक्षता, तुष्टीकरण बनाम सांप्रदायिकता, महंगाई, सरकारी नौकरियों की कमी, ओल्ड पेंशन स्कीम, सरकारी उपक्रमों की बिक्री, नोटबंदी, अदानी को जरूरत से ज्यादा सरकारी फेवर, विदेश नीति, विपक्षी नेताओं के यहाँ ईडी और सीबीआई के छापे आदि आदि मुद्दे होंगे।
इसलिए मुझे डर है कि इन आक्रामक प्रचार की गूंज में और दो बड़े ध्रुवों की, दो बड़ी ताकतों की टक्कर से निकले गुबार में जयराम महतो और उनकी नई नवेली पार्टी, जो कि नितांत ही निहायत ही क्षेत्रीय मुद्दों को लेकर उतरेगी, कहीं गुम न हो जाए, कहीं गायब न हो जाए। हम सभी जानते हैं कि लोकसभा और विधानसभा के चुनाव अलग-अलग मुद्दों पर लड़े जाते हैं। लोकसभा के चुनाव में राष्ट्रीय मुद्दे हावी रहते हैं और विधानसभा के चुनाव में क्षेत्रीय मुद्दों पर, लोकल मुद्दों पर जोर रहता है। जनता भी अब इस फर्क को अच्छे से समझ गई है और इसी आधार पर वो वोट भी करती है। अपने झारखंड की ही बात करें तो पिछले लोकसभा चुनाव यानी 2019 में भारतीय जनता पार्टी और आजसू अलायंस को लोकसभा की कुल 14 में से 12 सीटें हासिल हुई थी लोकसभा की। राज्य की इक्यासी में से 70 विधानसभा सीटों पर तब एनडीए के प्रत्याशियों ने बढ़त बनाई थी, यानी लोकसभा की जो 14 सीटों पर वोटिंग हुई थी उनमें इक्यासी विधानसभा सीटें थी और उनमें 70 पर एनडीए के उम्मीदवार लीड कर रहे थे। और इसी लीड के आधार पर बीजेपी को लग रहा था कि 2019 के दिसंबर में होने वाले विधानसभा चुनाव में उसको कम से कम पैंसठ सीटें तो मिल ही जाएंगी। लेकिन छह महीने बाद जब विधानसभा का चुनाव हुआ और नतीजों की घोषणा हुई तो भारतीय जनता पार्टी 25 के आंकड़े पर सिमट गई। लोकसभा चुनाव में मोदी मोदी गूंज रहा था, लेकिन विधानसभा का चुनाव आते आते मोदी हवा हो गए और क्षेत्रीय मुद्दे हावी हो गए। रघुवर दास की व्यक्तिगत छवि, सरकारी नौकरियों का मुद्दा, सीएनटी एसपीटी एक्ट में संशोधन, पत्थरगड़ी आंदोलन, धर्मांतरण निषेध कानून, नियोजन नीति में 24 जिलों में से 13 को शेड्यूल और 11 को नॉन शेड्यूल जिलों में बांटने के रघुवर दास के फैसले ने जनमानस को उनके खिलाफ कर दिया और चुनाव में यही मुद्दे हावी थे। भाजपा मोदी की उपलब्धियां गिनाती रह गई और उसके मुख्यमंत्री ही चुनाव हार गए। तो इसलिए मुझे डर है कि अगर विधानसभा चुनाव के पहले जयराम महतो और उनकी पार्टी ने लोकसभा का चुनाव लड़ा और भाजपा और विपक्ष के टकराव में अगर वह गुम हो गए, नजरअंदाज हो गए और चुनाव में उन्हें चर्चा के लायक सफलता नहीं मिली, तो सारा का सारा नैरेटिव जो अभी जयराम महतो के पक्ष में दिखाई दे रहा है, अचानक से उनके विरोध में हो जाएगा। और फिर जो लोग आज जयराम महतो को अपनी टीआरपी टाइट करने के लिए, अपनी व्यूअरशिप बढ़ाने के लिए या अपनी रीच को बढ़ाने के लिए दिखा रहे हैं, लिख रहे हैं, यही लोग तब उनकी छीछा लेदर करने में भी कोई कोर कसर बाकी नहीं रखेंगे।
और मीडिया के साथ साथ छोटे बड़े राजनीतिक दल, जिन्हें अभी जयराम महतो से खतरा दिखाई दे रहा है, वे भी इस बात का पूरा प्रयास करेंगे, यह बताने का प्रयास करेंगे कि जयराम महतो तो कभी कोई फैक्टर थे ही नहीं और उनकी पूरी लोकप्रियता बनावटी थी, हवा हवाई थी और अल्पकालिक थी, तात्कालिक थी। और ऐसी हालत में तब जनता को भी यही लगेगा कि इन युवाओं के पास बदलाव करने की कोई बड़ी शक्ति नहीं है और ऐसे में जयराम महतो और उनके साथियों के संघर्ष और आंदोलन को भारी धक्का लग सकता है और उनकी दो ढाई साल की मेहनत बेकार हो सकती है। इसलिए मुझे लगता है कि जयराम महतो को अगर अपनी ताकत दिखानी है, पूरी ताकत से अगर प्रदर्शन करना है, तो उन्हें सीधे-सीधे विधानसभा के चुनाव में उतरना चाहिए, क्योंकि विधानसभा के चुनाव में उनके मुद्दे ज्वलंत रहेंगे, हावी रहेंगे। हेमंत सोरेन सरकार फिलहाल कई आरोपों में घिरी है, एंटी इनकम्बेंसी भी है, भाजपा का शासन भी लोग इसके पहले देख चुके हैं। जयराम महतो को झारखंड के एक बड़े वर्ग का समर्थन हासिल है और यह समर्थन लगातार बढ़ रहा है। वे अपनी पूरी ताकत से विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे तो हो सकता है कि वे एक बड़ी राजनीतिक ताकत के रूप में उभर कर सामने आए और तब वे जैसा चाहते हैं वैसा कर पाने में सफल रहेंगे, इसमें मुझे कोई संदेह नहीं है। अगर उनके पास इतने विधायक आ जाएं कि वह किसी सत्तारूढ़ गठबंधन का हिस्सा बन सके या उनके बिना कोई अलायंस फॉर्म नहीं हो सके और लोगों को उनकी मदद की जरूरत पड़े, तो वे अपनी मांगों को लेकर सरकार पर दबाव भी बना सकते हैं और उन्हें मनवा भी सकते हैं, पूरा भी करा सकते हैं। लेकिन यह तभी संभव होगा जब जयराम महतो अपनी पूरी शक्ति, पूरी ऊर्जा और पूरा ध्यान सिर्फ विधानसभा चुनाव पर लगाएं। जयराम महतो ने 18 जून को धनबाद के बलियापुर में jbkss के फॉर्मेशन की गठन की घोषणा करते हुए कहा था कि वे लोकसभा का चुनाव वार्म अप के तौर पर लड़ना चाहते हैं, लेकिन कई बार ऐसा देखा गया है कि खिलाड़ी वार्म अप में ही घायल हो जाता है और उसके बाद वो मुख्य मुकाबला भी नहीं खेल पाता, उससे बाहर हो जाता है। जयराम भी कहीं वार्म अप में ही असफल रहे, यानी लोकसभा चुनाव में अगर वे असफल रहे तो विधानसभा का जो मेन मैच है, जो मुख्य मैच है, जो फाइनल मैच है, वो उनके हाथ से निकल जाएगा। तो मेरे विचार में जयराम महतो, उनके सलाहकारों और उनके साथियों को जितनी जल्दी हो सके इस पर बैठकर चिंतन मनन करना चाहिए, क्योंकि एक कहावत है कि एक साधे सब सधे और सब साधे तब जाए। तो कहीं लोकसभा लड़ने के चक्कर में जयराम महतो ने जो इतनी मेहनत से अपने मुद्दों को लेकर एक जनमत और एक जन समर्थन क्रिएट किया है, कहीं उससे हाथ न धोना पड़ जाए।
मैं नहीं जानता कि जयराम महतो और उनके साथी मेरे इस आकलन से, मेरे इस विश्लेषण से कितने सहमत होंगे। हो सकता है उन्हें लगे कि मैं उनका विरोधी हूं या उन्हें हतोत्साहित करने के लिए ऐसी बातें कर रहा हूं, लेकिन यकीन जानिए मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है। उल्टे मैं तो जयराम महतो को पसंद करता हूं। जयराम और उनके साथियों ने झारखंड की ठहरी हुई जो धारा है उसमें कंकड़ फेंक कर एक लहर पैदा की है। वह लहर अगर सुनामी बनने के पहले दब गई तो मुझे बहुत दुख होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक इजाजत दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।